हेलो दोस्तों, welcome to Sleepy Classes. LIBYA FLOODS बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रहे हैं, which means कि ये एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, तो हम एग्जाम पर्सपेक्टिव से इसका एनालिसिस करेंगे। चार पॉइंट्स इंपॉर्टेंट है यहाँ पे। पहला पॉइंट मेडिकेन्स, जिसकी वजह से ये रेनफॉल हुई है। दूसरा लीबिया की वल्नरेबल ज्योग्राफी, जिसकी वजह से ये सिचुएशन बहुत ही ज्यादा इंटेंसिफाई हो गई। तीसरा वहां का क्रम्बलिंग इंफ्रा, और चौथा वहां पर डिजास्टर प्रिपेयर्डनेस। पहला पॉइंट बेसिक से शुरू करेंगे। ऐसे कुछ इमेजेस आपने न्यूज में देखी होंगी जहां पे लीबिया को रिप्रेजेंट किया जा रहा है और लीबिया का जो राइट हैंड साइड है इसकी रिप्रेजेंटेशन है यहाँ, और यहाँ पे डरना जो सिटी है वो रेलेवेंट हो जाती है because यहीं पे जो है फ्लड्स की बात रही है। यहीं पे आपने सुना भी होगा कि दो डैम्स भी कोलैप्स कर गए हैं, जिसकी वजह से सिचुएशन बहुत ज्यादा जो है इंटेंसिफाई होने की बात न्यूज में रही है। नाउ इसको बेसिक से शुरू करें तो लीबिया की पोजीशन देख लेते हैं पहले। रेड कलर से यहां पे लीबिया का रिप्रेजेंटेशन है। अब लीबिया के साथ जो वाटर बॉडी यहां पे लग रही है वो यहां पे इंपॉर्टेंट है। इस वाटर बॉडी का नाम है मेडिटेरेनियन सी। क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि इसी से जुड़ा हुआ फिनोमेना है मेडिकेन्स, जो सबसे इंपॉर्टेंट है यहाँ पे। अभी मेडिकेन्स क्या होता है, सबसे पहले तो मेडिकेन नाम की बात कर लेते हैं। कभी भी आप मेडिकेन्स की बात करेंगे ना तो कई जगह पे आप देखेंगे ट्रॉपिकल लाइक साइक्लोन्स कहा हुआ है कि they seem like tropical cyclones, although मैं कॉन्सेप्ट बताऊंगी। तो यहां पे मेडिटेरेनियन सी से शब्द लिया हुआ है, आप देखिए मेडी, और जब भी ट्रॉपिकल साइक्लोन्स की बात होगी ना, आपने पढ़ा भी होगा कि ट्रॉपिकल साइक्लोन्स को डिफरेंट जोन्स में क्या नाम दिया जाता है, तो आप देखेंगे कहीं टाइफून्स कहा जाता है, कहीं हरिकेन्स कहा जाता है। तो हरिकेन्स का जो ये केन पार्ट है ये इंपॉर्टेंट है because मेडी एंड केन्स मिलके बना रहे हैं मेडिकेन्स। अब आप कहेंगे यहाँ पे ट्रॉपिकल साइक्लोन का क्या रेलेवेंस है, मैं आपको पूरा कॉन्सेप्ट समझाऊंगी। सबसे पहले डेफिनेशन देख लें तो यहाँ पे देखिए मेडिकेन्स को लो प्रेशर जोन कह रहे हैं, जो कि ऑफकोर्स मेडिटेरेनियन सी में फॉर्म हो गए हैं, और ये एक्वायर कर लेते हैं, देखिए एक्वायर कर लेते हैं ट्रॉपिकल साइक्लोन के कैरेक्टरिस्टिक्स, इसीलिए ये हमें हरिकेन्स जैसे प्रतीत होते हैं। What does this mean? बिल्कुल बेसिक से समझाऊंगी, स्टेप बाय स्टेप समझेंगे। सबसे पहली चीज समझते हैं जो आप सभी को पता है, जब भी, जब भी हम लो प्रेशर और हाई प्रेशर की बात करेंगे, है ना, इन टर्म्स ऑफ रेनफॉल जब करेंगे, है ना, जब भी मुझे रेनफॉल की टर्म्स में बात करनी है तो मुझे पता है लो प्रेशर पे क्या होता है, आपकी हीट ऊपर की तरफ जाती है, वहां पे कन्वेक्शन होगी, है ना, हीट ऊपर जाएगी, बादल बनेंगे, बारिशें होंगी, ये आप सबको पता है। और हाई प्रेशर पे हवा जो है चुपचाप डिसेंड करती है, इसलिए ज्यादा रेनफॉल नहीं होती। लर्निंग क्या है हमारी यहां से, लर्निंग क्या है?
सबसे पहली लर्निंग है, जब भी मैं रेनफॉल की बात करूंगी, रेनफॉल इंपॉर्टेंट है ना क्योंकि लीबिया में तो फ्लड्स की बात हो रही है, तो सबसे पहला कि मेरे पास लो प्रेशर होना जरूरी, तो कभी भी डेफिनेशन की बात होगी लो प्रेशर सिस्टम होगा। दूसरा, वाटर साइकिल पढ़ते हैं हम कि जो है आपकी हीट ऊपर जाती है, बादल बनते हैं, बारिशें होती हैं। इसका मतलब है ये जो हीट ऊपर जाने का फिनोमेना है लेयर बाय लेयर, राइट, इसको आप बोलते हो कन्वेक्शन, राइट। तो ये चीज इंपॉर्टेंट है कि कभी भी आप रेनफॉल की बात करोगे लो प्रेशर और कन्वेक्शन की बात जरूर होगी, ये बेसिक है, आप जानते हो। दूसरी चीज समझो, जब भी मैं रेनफॉल की बात करूंगी मेरे पास दो प्रोसेसेस इंपॉर्टेंट है, एक प्रोसेस है मेरा इवेपोरेशन और एक प्रोसेस है मेरा कॉन्डेंसेशन, ठीक है। अब इसको समझो, जब भी आपका वाटर है ना, जब भी आपका वार्म वाटर बॉडी होगी, राइट, अब इसको मैं लिक्विड लिख सकती हूं, है ना, जब भी आप उसको हीट की बात करोगे, जब भी आप उसे हीट दोगे, ये जो लिक्विड है ये आप देखोगे वेपर में कन्वर्ट हो जाएगा, राइट। और आप देखोगे ये बेसिकली है तो गैस, है ना, वेपर है क्या, है तो गैस ही। तो बेसिकली आप पढ़ते हो जब स्टेट्स ऑफ मैटर पढ़ते हो, सॉलिड लिक्विड गैस, तो जब भी आप वाटर को, लिक्विड को हीट करोगे वो गैस में कन्वर्ट हो जाता है, राइट। जब भी आप उसको हीट दोगे वो गैस में कन्वर्ट हो जाएगा, वेपर आपका गैस ही है, राइट। ये जो प्रोसेस है ये कहला रहा है इवेपोरेशन, राइट। आपके पास वाटर बॉडी है, वाटर बॉडी पे इंसुलेशन आ रही है, इंसुलेशन हीट ही तो है, है ना, पानी को हीट मिली वेपर में कन्वर्ट हो गया। तो बेसिकली जब एक स्टेट ऑफ मैटर दूसरे स्टेट ऑफ मैटर में कन्वर्ट होगा, लिक्विड गैस में कन्वर्ट होगा, दैट इज कॉल्ड इवेपोरेशन, ठीक है। नाउ हमें तो बारिशें करानी, बारिश कैसे होगी, अब तो जो है पानी गैस बन के ऊपर है, तो याद रखना सिंपल सी लॉजिक समझो, जब हीट दी थी तो गैस बन गया, जब हीट वापस ले ली, जब by any case loss of heat हो गया तो ये वापस अपने एक्चुअल फॉर्म में आ जाएगा। दोबारा सुनो, पानी को हीट दी वेपर बन गया, वेपर से हीट वापस ले लो पानी बन जाएगा, है ना। तो मुझे तो बारिश करानी है ना, मुझे तो यहाँ पे बूंदे चाहिए, है ना। तो होता क्या है कि जब भी लॉस ऑफ हीट होगी तो वो जो वेपर था वो आपका ड्रॉपलेट्स में कन्वर्ट हो जाता है। अब आप कहोगे लॉस ऑफ हीट हो कैसे रहा है, यहां पे ध्यान दो आप, यहां पे ध्यान दो, आपने एक कॉन्सेप्ट पढ़ा हुआ है नॉर्मल लैप्स रेट, राइट, कि एटमॉस्फेयर में जैसे जैसे आप ऊपर जाते जाओगे तो आपका टेम्परेचर घटता जाएगा, हर कुछ डिस्टेंस के बाद टेम्परेचर घटता है। तो लॉस ऑफ हीट का क्या मतलब है, टेम्परेचर घट ही तो रहा है, है ना। तभी आप देखोगे जैसे जैसे आप ऊपर जाओगे, राइट, बादल आपके ऊपर ही बन रहे हैं, है ना। अब ऊपर क्यों बन रहे हैं, बिकॉज लॉस ऑफ हीट ऊपर जाके हो रहा है ना, क्योंकि नॉर्मल लैप्स रेट एक्ट करेगा। तो अल्टीमेटली क्या होता है कि वो जो बूंदें थी, वो जो वेपर था वो वापस बूंदों में कन्वर्ट होता है। पर अब यहाँ पे एक चीज क्या होती है जो मैं एडिशनली आपको बता देती हूँ, उनको जरूरत होती है एक सरफेस की, बूंद हवा में लटकी नहीं रह सकती, उसे किसी सरफेस पे गिरना पड़ेगा। उनको जरूरत होती है पार्टिकल्स की, उस उन सरफेसेस को बोलते हैं हाइग्रोस्कोपिक न्यूक्लियाई जो वाटर को अट्रैक्ट करते हैं। अब these could be for example dust particle, कि अब पार्टिकल सस्पेंडेड है एटमॉस्फेयर में, उसमें जो है जब लॉस ऑफ हीट होगी ऊपर जाके ये बूंद जो है गिरेगी, ऐसी बहुत सी बूंदें जब मिल रही हैं, बादल बन रहे हैं, बारिशें हो रही हैं। That means, that means the point that you have to understand from here, दो पॉइंट्स है। पहला, आपने पानी को हीट दी, वेपर बना, वेपर से हीट ले ली अप इन द एटमॉस्फेयर, और आपने जान के नहीं ली है, नॉर्मल लैप्स रेट हो रहा है, ऊपर जाते जाते टेम्परेचर घट रहा है, तो वहां पे वेपर वापस बूंद में बन जाएगा, बादल बनेंगे, बारिशें होंगी। अब इनिशियली हीट देके जब वेपर बनाया था उसका नाम था कॉन्डेंसेशन, इवेपोरेशन। जब वेपर से वापस आपने बूंद बना लिया तो कॉन्डेंसेशन हो गया। विच मीन्स अगर मैं देखूं रेनफॉल से कौन सा प्रोसेस एसोसिएटेड है, है ना, अगर मैं इन दोनों में से एक बेहतर प्रोसेस देखना चाहूं तो कॉन्डेंसेशन भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बिकॉज उसी से ही वेपर वापस बूंदों में आ रहा है। दैट मीन्स रेनफॉल के लिए अगेन आपका कॉन्डेंसेशन बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। ठीक है, अब एक और चीज समझो, जब आप सॉलिड लिक्विड गैस की बात कर रहे हो कि पानी जो कि लिक्विड है उससे आपने वेपर गैस बनाया, वेपर जो कि गैस है उससे आपने वापस पानी यानी कि लिक्विड बनाया, तो आपने एक स्टेट ऑफ मैटर से दूसरे स्टेट ऑफ मैटर में कन्वर्जन की बात की। अब इससे एसोसिएटेड जो हीट होती है उस हीट को आप कहते हो लेटेंट हीट। तो हमेशा याद रखना कि जब भी हम बात करेंगे, हम बात करेंगे लेटेंट हीट की। आपको पता लग गया कॉन्डेंसेशन है। चौथी चीज जो यहां इंपॉर्टेंट है that is latent heat of condensation. This is very very important. क्यों? ध्यान से देखना। देखो जब भी हम ट्रॉपिकल साइक्लोन्स की बात करेंगे ना, बेसिक तो हमारा मैकेनिज्म रेनफॉल का यही है, यही होता है कि जब भी आप बात करोगे ट्रॉपिकल साइक्लोन की, आप देखते हो कि वार्म वाटर है, आप देखते हो टेम्परेचर भी ट्रॉपिकल साइक्लोन है, ट्रॉपिक्स में तो ऑलमोस्ट 27 डिग्री पे आप देखोगे ट्रॉपिकल साइक्लोन्स की बात हो रही है। तो यहाँ पे क्या होगा, कन्वेक्शन होगी आपकी, जो है हीट ऊपर जा रही है, है ना, आपके बादल बन रहे हैं और बारिशें हो रही है। तो ट्रॉपिकल साइक्लोन में क्या होता है, ये तो स्टैंडर्ड प्रोसेस है ना, ये इंटेंसिफाई होता जाएगा, है ना, कोरियोलिस फोर्स के अंतर्गत आके पूरा बवंडर की फॉर्म में आ जाएगा। तो ट्रॉपिकल साइक्लोन है तो रेनफॉल का, रेनफॉल का फिनोमेना, ये इंटेंसिफाई कैसे होता है, राइट? इंटेंसिफाई का मतलब है कि कॉन्स्टेंटली इसे हीट मिलती रहेगी। अब ये जो हीट है ये कौन सी हीट होती है जिससे ट्रॉपिकल साइक्लोन इंटेंसिफाई होता रहता है, वो होती है आपकी latent heat of condensation, right. जब भी आप ट्रॉपिकल साइक्लोन्स की बात करते हो, आपने पढ़ा भी होगा कि जब तक वाटर बॉडी पे होते हैं ये इंटेंसिफाई होते रहते हैं, जैसे ही लैंड पे आ गए बंद हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि जब तक वाटर बॉडी पे रहेंगे पानी की अवेलेबिलिटी होगी, इवेपोरेशन होता रहेगा, कॉन्डेंसेशन होता रहेगा, और रेनफॉल तो कॉन्डेंसेशन की ही बात कर रही है। तो जितनी ज्यादा पानी की अवेलेबिलिटी है उतना ज्यादा लेटेंट हीट ऑफ कॉन्डेंसेशन रहेगी, कन्वेक्शन होगी, लो प्रेशर होगा और आपका ट्रॉपिकल साइक्लोन इंटेंसिफाई होगा।
तो यहाँ पे लर्निंग क्या थी, जब भी हम रेनफॉल की बात करेंगे, राइट, हमारे पास लो प्रेशर होना चाहिए, है ना, कन्वेक्शन होनी चाहिए, कॉन्डेंसेशन में लेटेंट हीट ऑफ कॉन्डेंसेशन होगी तो प्रोसेस और ज्यादा बढ़ता जाएगा, है ना। अब इसको ये आपने बेसिक समझा है, अब आप मेडिकेन समझो। मेडिकेन्स जो है, सबसे पहली चीज समझो कि मेडिकेन्स को हम कह तो रहे हैं हरिकेन से, मेडिकेन्स को हम कंपेयर तो कर रहे हैं ट्रॉपिकल साइक्लोन से, बट आप ये समझो कि ट्रॉपिकल साइक्लोन का एक बेसिक फीचर तो ये भी है ना कि वो ट्रॉपिक्स के बीच में बन रहा है। जब भी मैं ट्रॉपिकल साइक्लोन कहूंगी वो ट्रॉपिक्स से बनना चाहिए, लेकिन मेडिटेरेनियन सी तो है ही नहीं ट्रॉपिकल। आप देखो सब ट्रॉपिकल है, सब ट्रॉपिकल क्या होता है, बिल्कुल जो है ट्रॉपिक्स के जो साथ वाले जोन्स होते हैं, राइट। तो सबसे पहली चीज तो यही, एग्जैक्टली ट्रॉपिकल साइक्लोन नहीं है। क्यों नहीं है? आप देखो ट्रॉपिक्स में तो बन ही नहीं रहा, पर कुछ कैरेक्टरिस्टिक सिमिलर भी है, इसलिए इसको somewhat similar to tropical cyclone भी कहते हैं। मैं आपको दिखाऊंगी भी क्या। तो पहली चीज आप समझ गए कि एग्जैक्टली सिमिलर तो नहीं है ना, ट्रॉपिक्स वाले जोन में ही नहीं है। अब ये शुरू कैसे होता है, ठीक है, शुरू होता है ये जब मेडिटेरेनियन सी में कोल्ड एयर के इंट्रूजन्स होते हैं। अब जब भी कोल्ड एयर का इंट्रूजन होगा, जब भी कोल्ड एयर का इंट्रूजन होगा मेडिटेरेनियन सी में, तब इसकी शुरुआत होगी। अब जब भी कोल्ड एयर होगी तो क्या होगा, अब देखो मेडिटेरेनियन सी है ना, वार्म वाटर है। अगर आप आर्टिकल्स पढ़ोगे बहुत सारे तो वो ये भी कहेंगे कि जो है ग्लोबल वार्मिंग की वजह से भी उसका टेम्परेचर जो है वार्म हो गया। तो अब पानी के ऊपर जो लोअर एटमॉस्फेयर है वहां पे तो आपकी हवा क्या होगी, वार्म होगी, है ना, कि ओवर द वार्म वाटर आपका एटमॉस्फेयर वार्म है। लेकिन ये कोल्ड एयर इंट्रूजन की वजह से जो अपर एटमॉस्फेयर है वो बहुत ही ज्यादा कोल्ड रहता है। अपर एटमॉस्फेयर क्या होता है, बहुत ही ज्यादा कोल्ड रहता है। अब होगा क्या, यूजुअली यूजुअली जो है नॉर्मल लैप्स रेट होता है आपका, कि जैसे जैसे ऊपर चलते गए आप, आपका टेम्परेचर घटता गया, बादल बनते रहे, बारिश होती रही, क्योंकि बादल बनने के लिए टेम्परेचर घटना इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ना। अब यहां पे देखो लोअर एटमॉस्फेयर वार्म है, अपर एटमॉस्फेयर कोल्ड है, तो जो आपका लैप्स रेट है वो इंक्रीज हो जाता है। लैप्स रेट इंक्रीज होने का मतलब क्या है कि नॉर्मल लैप्स रेट में क्या था, हर कुछ किलोमीटर बाद आपका टेम्परेचर घट रहा था, अब वो चीज फास्ट हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगा घटना, जल्दी जल्दी घटेगा टेम्परेचर। क्यों? क्योंकि कोल्ड एयर इंट्रूजन है। और ध्यान रखना हमेशा तो नहीं आ रहे मेडिकेन्स, तो ये स्पेशल कंडीशन है जब कोल्ड एयर इंट्रूजन होगी, इसलिए जब कोल्ड एयर इंट्रूजन होगी तब भी स्पेशल कंडीशन होगी कि टेम्परेचर जल्दी जल्दी घटने लगेगा, राइट। और जल्दी जल्दी घटने का मतलब समझ रहे हो क्या होगा, इसका मतलब है कि लॉस ऑफ हीट भी उतना ही फास्ट होगा, कॉन्डेंसेशन उतनी फास्ट होगी, और कॉन्डेंसेशन से क्या आ रहा था, बूंदें बन रही थी, उसी से तो आपका क्लाउड फॉर्मेशन हो रहा था, उसी से तो आपकी रेनफॉल हो रही थी। तो द रीजन आपकी रेनफॉल सडनली बढ़ जाती है वो क्यों है, because in certain instances cold air intrusion आता है। मेडिटेरेनियन सी वार्म है, उसके ऊपर की हवा वार्म है, लेकिन ऊपर कोल्ड है because of this specific cold air intrusion. अब जो टेम्परेचर घटना था वो फास्ट हो जाता है, नॉर्मल लैप्स रेट जो है वो फास्ट हो जाता है, लॉस ऑफ हीट फास्ट हो जाता है, और तभी वो जो है कहते हैं कि सडनली आपकी जो है रेनफॉल होने लगती है, राइट। और मैं आपको दिखाती भी हूँ रेनफॉल के लिए क्या इंपॉर्टेंट था आपका, कन्वेक्शन, लो प्रेशर। अब मैं आपको एक चीज दिखाती हूँ कि अब जो है आपका लॉस ऑफ हीट जल्दी हो रहा है, यानी कि जो पूरा प्रोसेस है कि कन्वेक्शन से आपकी हीट ऊपर जा रही है, कॉन्डेंसेशन हो रही है, वो सारा जल्दी हो जाएगा, फास्ट हो जाएगा, तो कन्वेक्शन डेवलप हो जाती है अपने इस लो प्रेशर एरिया पे, राइट। तो ये चीज समझनी जरूरी है। और आप देखोगे इंस्टेबिलिटी भी बोल देते हैं यहाँ पे। अब ना मैं आपको एक बेसिक पॉइंट बताती हूँ, जब भी जब भी आप हाई प्रेशर सिस्टम्स कहते हो ना, वो हमेशा स्टेबल माने जाते हैं। स्टेबल पता है क्यों? क्योंकि एयर चुपचाप डिसेंड कर रही है, कोई वहां पे ऐसे गड़गड़ाहट, थंडरस्टॉर्म, रेनफॉल नहीं हो रही। रादर जब भी रेनफॉल होगी ना उसको अनस्टेबल बोलते हैं, राइट। इंस्टेबिलिटी की कंडीशन बता रहे हैं बिकॉज लो प्रेशर रीजन पे हवा ऊपर जा रही है, बादल बन रहे हैं, बारिश हो रही है, तो हमेशा इंस्टेबिलिटी की कंडीशन लो प्रेशर से जुड़ी होगी। और यहां पे तो हमने यही देखा कन्वेक्शन होगी। कन्वेक्शन क्यों होगी? बिकॉज नीचे वार्म वाटर है, नीचे लो प्रेशर है। आई होप आपको पता है कि वार्म रीजन पे लो प्रेशर होता है, कोल्ड रीजन पे हाई प्रेशर होता है। तो नीचे वार्म वाटर है, लो प्रेशर है, कन्वेक्शन होगी, बादल बनेंगे, बारिशें होंगी, राइट। तो ये चीज हमें समझनी जरूरी है। अब यहां पे एक चीज याद रखना, यहां पे एक टर्म लिखी हुई है कोल्ड कोर। कोल्ड कोर। अब यहां पे आपको थोड़ा सा डाउट होना चाहिए कि मैडम यहां पे तो आप वार्म वाटर कह रहे हो, कोल्ड कोर क्या होता है? अब देखो जब भी आप साइक्लोन्स की बात करते हो ना, आप कहते हो कि जब भी हम ट्रॉपिकल साइक्लोन्स की बात करते हैं, हम कहते हैं उनमें वार्म कोर है, क्योंकि ट्रॉपिक्स में टेम्परेचर जो है बहुत ज्यादा होता है, इसलिए हम कहते हैं उसका कोर बहुत वार्म है। जब आप ट्रॉपिक्स के बियॉन्ड जा रहे हो तो इसके कंपैरिजन में ये कोल्ड कोर है, इसलिए आप इसे कोल्ड कोर कहते हो। लेकिन लेकिन अब अगर आपने ध्यान दिया हो, अगर आपने ध्यान दिया हो, मैंने आपको क्या बताया था कि मेडिकेन्स जो है ये लो प्रेशर सेंटर ने पढ़ लिया, ये एक्वायर करते हैं ट्रॉपिकल साइक्लोन का कैरेक्टरिस्टिक। ट्रॉपिकल साइक्लोन का कैरेक्टरिस्टिक्स क्या था कि इसको तो वार्म कोर होना था। अब आपको ये वार्म कोर कैसे बनेगा, है ना, क्योंकि हमने तो पढ़ा कोल्ड कोर है, कोल्ड कोर है बिल्कुल सही है बिकॉज टेम्परेचर ट्रॉपिक से कम है, लेकिन हम ये भूल गए कि इस पूरी प्रोसेस में जो आपकी लेटेंट हीट रिलीज होगी, जो भी आपकी लेटेंट हीट रिलीज होगी, उससे जो है कोर आपकी धीरे धीरे वार्म होती जाएगी और एक पॉइंट पे वार्म कोर बन जाएगी। और वार्म कोर किसका कैरेक्टरिस्टिक्स है? ट्रॉपिकल साइक्लोन का। तभी हम कहते हैं कि जो मेडिकेन्स है, है ना, टेम्परेचर वहां पे कम है, कोल्ड कोर है, बट वो इवेंचुअली वार्म कोर बन जाता है, जो कि ट्रॉपिकल साइक्लोन का कैरेक्टरिस्टिक्स है। And it acquires the characteristics of a tropical cyclone. Now जो है उसके कैरेक्टरिस्टिक्स ट्रॉपिकल साइक्लोन वाले हो जाते हैं। दैट इज वाई हम इसको जो है ट्रॉपिकल साइक्लोन से एसोसिएट कर रहे हैं, दैट इज वाई हम इसको हरिकेन नाम से एसोसिएट कर रहे हैं, मेडिकेन्स कह रहे हैं। तो ये चीज समझनी बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। बस हमें ये चीज यहां पे जरूर याद रखनी है कि इनमें जो है टेम्परेचर का डिफरेंस जरूर रहेगा कि जो ट्रॉपिकल साइक्लोन्स है वो बहुत ज्यादा टेम्परेचर के बाद बन रहे हैं, जैसे 27 डिग्री उनका बेयर मिनिमम है। यहां पे आप देखोगे कि 16 से 26 के बीच में 18 में भी बनते हैं आपके मेडिकेन्स। तो टेम्परेचर का डिफरेंस, और वो क्यों आ रहा है, सबसे बड़ी बात क्यों आ रहा है, बिकॉज आप देखो मैंने आपको बताया था क्योंकि Mediterranean sea beyond the tropics है, टेम्परेचर वहां जो है थोड़ा कम होगा। क्यों? इंसुलेशन तो direct only within the tropics है। तो ये चीज जो है हमें याद रखनी जरूरी है। ऑल्सो, ऑल्सो मैंने आपको एक और चीज बताई थी कि ट्रॉपिकल साइक्लोन जब इंटेंसिफाई होता है, इंटेंसिफाई कैसे होता जाएगा, जितना ज्यादा वाटर की अवेलेबिलिटी है, जितनी वार्म वाटर है, उतना ही ज्यादा लेटेंट हीट बनेगी, कन्वेक्शन होगा, पूरा प्रोसेस होगा, राइट, और उससे इंटेंसिफिकेशन होगी। पर इस इंटेंसिफिकेशन कब होगी, जब आपके पास वार्म वाटर होगा। तो ऐसा नहीं है कि मेडिकेन्स में वार्म वाटर नहीं है, ट्रॉपिक्स के कंपैरिजन में उतना वार्म वाटर नहीं है, इसलिए ट्रॉपिकल साइक्लोन जितना इंटेंसिफाई नहीं हो पाएंगे, है ना, they have less time to intensify, क्योंकि जो इनका वार्म वाटर है मेडिटेरेनियन सी में उतना वार्म नहीं है जितना ट्रॉपिक्स में, तो उनके कंपैरिजन में लेस वार्म वाटर होगा, इसलिए कुछ दिन के लिए ही परसिस्ट करेंगे। पर इस, इस बार ज्यादा क्यों परसिस्ट किया, मैंने आपको बताया क्योंकि वार्म वाटर की अवेलेबिलिटी है, क्यों, क्लाइमेट चेंज की वजह से, राइट, वार्मर ईयर रहा है। तो ये चीज समझनी जरूरी है कि दोनों में जो है सिमिलैरिटी क्या है, लो प्रेशर है, और मेडिकेन जो इनिशियली कोल्ड कोर होता है, कोल्ड का मतलब नहीं ठंडा, इट जस्ट मींस कि ट्रॉपिक्स जितना वार्म वाटर नहीं है इनिशियली, लेकिन इवेंचुअली जो लेटेंट हीट रिलीज होगी उससे ये वार्म कोर बन जाएगा। अब इसके पास मेजॉरिटी कैरेक्टरिस्टिक्स ट्रॉपिकल साइक्लोन के आ जाएंगे, तभी स्टॉर्म डेनियल को मेडिकेन कहा जा रहा है, मेडिटेरेनियन का हरिकेन, हरिकेन वो शब्द है जो ट्रॉपिकल साइक्लोन से जुड़ा रहता है, राइट। अब आप इसको जो है नहीं भूल सकते, बहुत ही डिटेल में हमने ये चीज पढ़ी। तो जो रेनफॉल हो रही है, है ना, मेडिटेरेनियन सी से आती हुई टुवर्ड्स लीबिया, उसका रीजन क्या है, मेडिकेन्स, पहली चीज। दूसरी चीज, वहां की वल्नरेबल ज्योग्राफी। अब ये तो आप नॉर्मल इमेज देख लेते हैं, है ना। अब डरना सिटी में अगर आप इस न्यूज में देखें, दो डैम भी कोलैप्स हुए हैं। तो अगर मैं आपको दिखाने की कोशिश करूं डैम वन और डैम टू, तो डैम वन कोलैप्स हुआ, राइट, पानी जो है बहते हुए डैम टू में आया और आपका जो है और ज्यादा जो है जान और माल का नुकसान हुआ, राइट। और ये जो ब्लू में है ये आपका मेडिटेरेनियन सी, लीबिया खुल रहा था टुवर्ड्स मेडिटेरेनियन सी, लेकिन पानी ऐसे ही क्यों जा रहा है भाई? अब यहां पे एक चीज समझो, ये इमेज देखो, जब आप डैम वन से डैम टू की तरफ आ रहे हो, ढलान ही इस तरफ है, राइट, तो ढलान टुवर्ड्स मेडिटेरेनियन सी है, राइट। मैं आपको दिखाती हूं कि ढलान जो है पानी की इस तरफ है, तभी आप देखोगे डैम वन से डैम टू की तरफ पानी जा रहा है, बिकॉज ढलान क्या है, इस तरफ है। तो यहाँ पे जो रिवर भी बह रही है ना, राइट, आप डैम भी एसोसिएटेड है, तो ढलान उस तरफ होने की वजह से पानी जो है कुछ इस तरह से डैम वन से डैम टू होते हुए मेडिटेरेनियन सी की तरफ गया है। तो वहां पे क्योंकि ढलान है तो ऑफकोर्स पानी आना और ज्यादा इजी हो गया, इसी वजह से सडनली बहुत ही ज्यादा नुकसान जो है हुआ है। तो वही वो कह रहे हैं कि ये जो सिटी है ये एनीवे वैली के एंड पे है, राइट, और रिवर जो है टुवर्ड्स द सी है बिकॉज ढलान इस तरफ है। इसीलिए जो है जब ब्रीच हुआ पहला डैम, उसके बाद फ्लड वाटर डाउन स्ट्रीम आते हुए दूसरे डैम पे गया, right, it smashed on to all the buildings और ब्रिजेस भी जो है वहां पे कोलैप्स जो है हो गए। तो ये चीज इंटेंसिफाई कैसे हुई? मेडिकेन्स पहला स्टेप है, वहां की वल्नरेबल ज्योग्राफी ने इसको और ज्यादा इंटेंस कर दिया। तीसरी चीज पे आने के पहले मैं संभव प्रीलिम्स क्रैश कोर्स की बात कर दूं। बैच टू लॉन्च हो चुका है, मंडे uh, से वहां पे क्लासेस है और मैं हमेशा कहती हूँ कोई भी आप कोर्स लें, आप जो है मेरा नाम वहां कूपन कोड में यूज कर सकते हैं, आपकी फी कुछ ना कुछ कम जरूर होगी। Most most relevant course of prelims, बहुत ही ज़्यादा जो है स्टूडेंट्स की डिमांड पे रिसेंट एक नया बैच शुरू किया गया है, आप ज़रूर इसके बारे में डिटेल्स ले सकते हैं। आप कूपन कोड में मेरा नाम यूज़ कर सकते हैं, आपको फी में रियायत कुछ ना कुछ मिलेगी, ठीक है। चलिए quickly going over to the topic. Medicanes पढ़ लिया, वहाँ की वल्नरेबल जो है ज्योग्राफी पढ़ ली, वहाँ का crumbling infra is also problem. तो मैं ना आपको एक बेसिक चीज़ बताती हूँ। सो आपने जो है जियोपॉलिटिक्स में इसको पढ़ा भी होगा कि वहां पे गद्दाफी जो थे, है ना, वो आप देखोगे 1969 से 2011 तक जो है उनका जो है जो है रूल रहा वहां पे, है ना। तो आप देखोगे ऑटोक्रेसी से भी इसको काफी रिलेट किया जाता है। But anyways, so post this time, post this time क्या हुआ कि अब वहां पे स्टेबिलिटी की कंडीशंस नहीं है, राइट। आप देखोगे कि अगर मैं आपको दिखाने की कोशिश करूं कि जो वहां पे रिकॉग्नाइज्ड गवर्नमेंट है, जो रिकॉग्नाइज्ड गवर्नमेंट है, आप देखोगे ट्रिपोली रिकॉग्नाइज्ड गवर्नमेंट, कि जो वेस्टर्न जोन है वहां पे तो रिकॉग्नाइज्ड गवर्नमेंट है, ठीक है, इंटरनेशनली रिकॉग्नाइज्ड। जो ईस्टर्न जोन है जहां पे एक्चुअली ये डरना सिटी है जहां पे ये इशू हो रहा है, वहां पे जो है वहां पे एक ईस्टर्न एडमिनिस्ट्रेशन अलग है which is backed by powerful military commander. तो उसकी वजह से क्या है, एक तरफ पे इंटरनेशनली रिकॉग्नाइज्ड गवर्नमेंट है, दूसरी तरफ पे जो है एक अलग ही एडमिनिस्ट्रेशन चल रही है which is backed by a military commander. इसकी वजह से जो क्या है, क्योंकि यहां पे कॉन्स्टेंटली इंस्टेबिलिटी है, तो वहां की सोशो इकोनॉमिक चीजों पे फोकस किया जा ही नहीं पा रहा था, राइट। तो ये वहां का जो क्रम्बलिंग इंफ्रा है because of the geopolitical conditions, ये बहुत ही ज्यादा जो है एक बहुत बड़ा इशू है। तो क्योंकि यहाँ टसल ऑफ पावर है, दो डिफरेंट तरह के फैक्शंस है, तो सोशो इकोनॉमिक इशू पे, मेंटेनेंस पे, डेवलपमेंट्स पे, इस पे फोकस ही नहीं हो पा रहा।
और चौथा और आखिरी इशू, डिजास्टर प्रिपेयर्डनेस। अगर आप लीबिया को देखोगे ना, आप देखोगे डेजर्ट वाला जोन है, राइट? और मैं आपको दिखाती भी हूँ, लीबियन डेजर्ट भी आपने सुना होगा। तो वहां पे इतनी रेनफॉल के लिए प्रिपेयर्डनेस ही नहीं है, राइट? तो फ्लडिंग क्योंकि क्वाइट रेयर है, आपने देखा मेडिकेन्स जो है स्पेसिफिक कंडीशन में आ रहे हैं जब आपकी कोल्ड एयर आ रही, तो flooding being quite rare, Libya wasn't prepared to face the calamity, right? बहुत ज्यादा फ्लड रेजिलिएंट स्ट्रक्चर्स थे ही नहीं कैटेगोरिकली इन डरना। और आप देखोगे कि एक तो इंफ्रा नहीं था, प्लस कोई अर्ली वार्निंग सिस्टम वहां पे ऐसे डिजास्टर्स के लिए एग्जिस्ट ही नहीं कर रहा, तो बिकॉज ऑफ विच ये सिचुएशन जो है आउट ऑफ हैंड हो जाती है। तो अगली बार आप जब इस सिचुएशन की बात करें, आधी अधूरी बात ना करें, आपको पता होना चाहिए मेडिकेन्स के बारे में, आपको पता होना चाहिए वहां की ज्योग्राफी के बारे में कि वहां पे ढलान कौन सी तरफ है, क्यों डैम का पानी जो है टूवर्ड्स स्पेसिफिक जोन ही गया है। तीसरा, वहां पर आपका जो इंफ्रा का इशू है ड्यू टू वहां पे जो जियोपॉलिटिक्स है, जो वहां पे इंस्टेबिलिटी है, वो आपने बताना है। और चौथा, वहां पे जो डिजास्टर के लिए प्रिपेयर्डनेस है वो बहुत ज्यादा नहीं है। तो when you read all those four issues, तब जाके आपका एक पूरा इशू का एनालिसिस होता है। तो हमेशा एकेडमिकली पढ़ाई करें, न्यूज को न्यूज की तरह नहीं बल्कि एक लेवल आगे जाके एग्जाम ओरिएंटेड करंट अफेयर्स की तरह पढ़ना, यही रिजल्ट दिलाता है। तो इसी पे फोकस करते हुए जो है प्रीलिम्स क्रैश कोर्स की बात नहीं करूंगी। मैं हमेशा कहती हूं कि कंटेंट में कहीं कमी नहीं है दोस्तों, फी पे मैं आपकी ज़रूर मदद कर सकती हूँ कि मैं इस कूपन कोड की बात कर सकती हूँ, आप यूज़ करें, आपकी फ़ी ज़रूर कम हो जाएगी। बहुत ज़्यादा होलिस्टिक कोर्स है ये, और आप देखेंगे कि बियॉन्ड दिस जो है आपको जो है एक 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 समय ही नहीं मिलेगा, बिकॉज कंटेंट ही बहुत ज़्यादा यहाँ पे। इसी को मल्टीपल रिवीजन से हमने देखा है कि बच्चे बहुत ही अच्छा जो है स्कोर करते हैं, राइट? तो ज़रूर इस कोर्स को कंसिडर करें। ऐसे ही चीज़ों के साथ मिलते रहेंगे, एनालिसिस के साथ मिलते रहेंगे। ऑल द बेस्ट दोस्तों, बाय बाय।